कि नमस्कार दोस्तों मैं इस लॉजर सचेनल स्वागात और अभिनेंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का 26 जनवरी 2023 का राशी फर लेकर मैं आपके समक्ष हूं आज पसंद पंश्मी का शुब दिन है महा सरस्थी किर्पा आप पर बरसे आपको बुद्धी और ग्य अंचांक से शुरुवात करते हैं सूरते होगा साथ बच के ग्यारा मिनट पर सुर्यास्तों का पांच बच के चौवर मिनट पर वार है गुरु वार्धित है शुक लुद्ध पक्ष पंचमी नचटर है उत्रभार पर योग है शिऊ चन्दराशी मीन अबजीत मुर्द बा तेक चेतर में चोटी बड़ी अस्विधा होगी जिससे आपको परशानी हो सकती है, घर के काम, बाहर के काम, कही ना कही तकलीफ में दिन बीतेगा, प्रेम सम्मध विवाहिक जीवन आपसी रिष्टों में तकरार संभव है, प्रशव राशी, आज आप इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं, कुछ पैसा बचा सकते हैं, उसको सही जवे पे लगानी की प्लैनिंग लगा सकते हैं, आपकी वाणी मदूर रहेगी, लोग आपकी तरफ आकरशित होंगे, आज महमान आपकी घर आ सकते हैं, इनका स्वागत करें, बहुत जादा भाग दोड़ करन करक राशी, भार्मी गतिवीदियों में भाग लेंगे, बच्चों का प्यार मिलेगा, जीवन साती का साथ मिलेगा, बिद्यार्तियों की पढ़ाई लिखाए अच्छी होगी, प्रेम संबन्ध में एक अच्छी बाचीत होगी, या मुलाकात भी संबव है, जीवन साती से ल प्रेम समद में दिनाशुम रहेगा, कुछ चोटी बोटी चोट चपेट लग सकती है, हर काम, चाए घर का काम हो, चाए बाहर का काम हो, चाए वहां जलाना हो, रिस्क मत लिजिएगा, समझदारी से करिएगा, खोश मत खोईएगा, वरना नुकसान होगा, खासकर सेहत को लेक सकते हैं, सुलस सकते हैं, जीवन साती से रिष्टा ठीक रहेगा, ससुराल से धर्म प्राप्ति के योग है, बच्चे आपके अच्छा करेंगे, प्रहाई लिखाए विद्यार्तियों के अच्छी रहेगी, बड़े बज़रों का दिन अच्छा मीतेगा, महिलाओं के लिए अच्छा है, प्रियासों में सफलता मिलेगी, स्वास्त के परती साउधान रहिएगा, तुला राशी, विद्यार्तिया धिन में रुशी लेंगे, प्रेमी यूगल जोडों के लिए आज का दिन सभागे का होगा, वैपारी को का वैपार पढ़ेगा, नौकरी में आपका द अपनी नौकरी बदलने के बारे में सोच सकते हैं, या वैपार में कुछ नया करने के बारे में सोच सकते हैं, दिन अच्छा है, सहत अच्छी है, बढ़िया दिन बितेगा, धनुराशी, मारता जी का प्यार बिलेगा, घर की चोटी बड़ी जरूरते, और लाइन शॉपिं तै की जा सकते हैं, कि घर पर हमें ये करना है, वो करना है, इसके लिए बजट बनाया जा सकता है, मकर राशी, आज कड़ा संगहिश का दिन होगा, तराओं होगा, तकान होगा, घर में तूसु मैं में वाद विवाद होगा, बहुत मुश्किल से घर के लड़ाई जगरे श कुमबराशी, आज कड़ा संगहिश का दिन होगा, जिसके करना आप तराओं और तकान गरस्त हो सकते हैं, चोटे भाई मैंनों से आपका प्यार बना रहेगा, परिवार के लोगों से प्यार बना रहेगा, महनत रहेंगे, पैसा आएगा, धीमे धीमे आ रहा है, इधर उतर जिदर के भी आ रहा है, खर्चे कम होंगे, अच्छे खर्चे होंगे, मांगली कार्यों के खर्चे होंगे, इश्वर के धर्म कर्म में खर्चे होंगे, बच्चे आपके आपको खुश रखेंगे, मीन राशी परिवार में लोगों का आना जाना लगा रहेगा, बाचीत अगे रहेंगे वानी से आप सभी का दिल जीत लेंगे बाहर के कारिकरम रद करके कही जाने वाने की बज़ाए घर पर लोगों को बुलाएंगे महमानों कर स्वागत करेंगे आँख में आज को चोड़ चपेट लग सकती है आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे पारवारी कार वते वासु देवाय नमा मंत्र का जाप अवश्य करें कल्यान होगा बसन पंच्वी का दिन है और मैं आपको एक उपाए बता रहा हूँ इस उपाए को करने से आपको बहुत लाव हो सकता है मासरस्ती को आम के बार आम का बार समस्ते आम के जब आम निकलने से पहले उसका बार आता है यानि इसे चोटा सा होता है आप किसी से पूछेंगे तो आपको पता चल जाएगा आम के पेड को देखेंगे तो आम का बार लगा होगा यानि आम निकलने से पहले उसको प्रोसीजर होता है उसको आम का बार बोलते हैं तो आम का बार मा सरस्ती के चड़नों मे चड़ाने का विधी विधान है, इससे बहुत अच्छे रिड़ बिलते हैं, हो सकता है ये सभी को प्राप्त ना हो पाए, तो आप बेसन के लड़ू, सोन पाप्री, केसर वाली खीर या अन्य कोई पीली मिठाई का भोग मा सरस्वती को लगाए, पीले फूल चड़ाए, खु वो बहुत अच्छा रहेगा, और कुछ गरीबों में भी बाटे हैं, सरस्वती पूजा में मूर्ती का जो मुख है, या फोटो का जो मुख है, वो पक्षिम की ओर हो या दच्चिर पक्षिम की हो इस बात का विशे जियान रखिएगा, आज गरीबों में यसा सम्भावदा करें, कुछ लोग पतंग उड़ाते हैं, कुछ लोग पीले वस्त्र पहनते हैं, कुछ नहीं तो पीला हल्दी का टीका भी आप लगाकर बसंद पंशमी सेलिब्रेट कर सकते हैं, और मासरस्ती के आशिरवास से धन और दौलत दोनों कमा सकते हैं, और साथ-साथ ग्यान भी, खुश रहिए, परसंद रहिए, और अप्ती जनम गुन्ली की जाच कराने के लिए दिये गए नमबरों के संपर्क करिए, आपको बसंद पंशमी की और 26 जनवरी की हार दे की शुप काम दाए हमारे परिवार की तरफ से, नमस्कार, क्या आप लोग साल 2023 की अप्ती जनम पत चाहते हैं, कि आप अंक्रशाथ से अपनी भविश्य को जानना चाहते हैं, आप किसी भी तरीके से अपने भविश्य को जानना चाहते हैं, मैं आपकी हस्त रेखा, आपकी जरम को लई, आपकी अंक्रशाथ को अच्छी तरीके से समझ कर आपको वो पाए बताऊंगा, जिस से आपका आने वाला भाविश्य सुनहरा हो जाएगा जैनी 2023 बढ़िया हो जाएगा और आप चाहे तो अपने घर का अपने फैक्टरी का अपने गोदाम का या आपने बंगले का वास्तू करवा कर भी एस्ट्रो वास्तू कराकर आप अच्छे परिडाम प्राप्त कर सकते हैं साल 2023 में और आप सभी लोग हमारे संस्थान से रत्म, रुद्राक्ष, उपरत्म, इत्यादी, 100% original, unheated, untreated and अच्छे origin के और अच्छे quality के और जोतिश के अनुसार जैसे नियमों से हम उनको बनाते हैं, उन नियमों से बना कर आपको हम देते हैं, आप इनको भी प्राप्त क सब्बर करके, आपका आने वाला वर्ष मंगल में हो, ऐसी शुब का मैं, नमस्कार.